दोस्तों, करीब एक हफ्ता पहले कर्नाटक के गृह मंत्री ने आदेश दिया था कि स्कूलों में हिजाब और भगवा शॉल पहनने की अनुमति नहीं होगी, जिसके बाद से सिर्फ राज्य या देश में नहीं बल्कि दुनिया के कई देशों में इस मामले पर दखल देना शुरू कर दिया था। ऐसे में भारत ने सत्तावन मुस्लिम देशों को खूब खरी खरी सुनाई। भारत की इस धमकी ने इन मुस्लिम देशों को सदमे में ला दिया है और अब इनको डर है कि कहीं भारत इनके खिलाफ कोई एक्शन ना ले ले। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। इस जबरदस्त वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे भारत को गुस्सा आ गया है और इस गुस्से का खामियाजा इन मुस्लिम देशों को कैसे भुगतना पड़ेगा। दोस्तों, कर्नाटक के कॉलेजों में हिजाब पहनने को लेकर मामला कोर्ट में चल रहा है। पक्ष और विपक्ष दोनों दलीलें रख रहे हैं। कोर्ट में हर पहलू को बड़ी बारीकी से जांचा जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान के बाद अब मुस्लिम देशों के संगठन ओआईसी ने भारत के इस आंतरिक मामले पर चौधरी बनने की कोशिश की है। इस संगठन ने हरिद्वार में नफरत वाले भाषण और कर्नाटक में ड्रेस विवाद पर चिंता जाहिर की है। ओआईसी महासचिव ने सोशल मीडिया पर मुस्लिम महिलाओं के उत्पीड़न की कथित खबरों की बात कही। ओआईसी के महासचिव ने भारत से मुस्लिम समुदाय की सुरक्षा और भलाई सुनिश्चित करने का अनुरोध किया है। इस पर भारत ने कड़े शब्दों में इस्लामिक सहयोग संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन की खिंचाई की है। भारत की प्रतिक्रिया में यह साफ संदेश देखा गया कि वो हमारे मसलों पर टिप्पणी करने से बचे। तो आइए दोस्तों, आपको बता देते हैं भारत की वो पांच तीखी बातें जो मुस्लिम देशों के संगठनों को चुभ रही है। नंबर एक, विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि भारत के खिलाफ अपने नापाक प्रचार को आगे बढ़ाने और अपने स्वार्थ के लिए ओआईसी का दुरुपयोग जारी है और ये करना सरासर गलत है। नंबर दो, भारत से संबंधित मामले में ओआईसी के सचिवालय की ओर से भ्रामक बयान जारी किया गया है। ये भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा है। नंबर तीन, भारत ने साफ कहा कि ओआईसी सचिवालय के सांप्रदायिक मानसिकता उसकी आंखों में पट्टी की तरह काम करती है, जो उसे कुछ देखने नहीं देती। नंबर चार, ऐसी बेवजह और प्रेरित टिप्पणी से केवल ओआईसी की प्रतिष्ठा को ही नुकसान पहुंचा है। नंबर पांच, बागची ने कहा कि भारत में संवैधानिक ढांचे और लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप ऐसे मसलों को हल किया जाता है। जो लोग भारत को अच्छी तरीके से जानते हैं उन्हें हकीकत के बारे में अच्छी समझ होगी। तो आइए दोस्तों, आपको बता दें कि पाकिस्तान की भाषा बोलता है ये संगठन। दोस्तों, इस्लामिक सहयोग संगठन वही है जो अक्सर पाकिस्तान और तुर्की जैसे देशों की सह पर कश्मीर का राग आलापता रहता है। दिसंबर 2021 में भी इसके महासचिव ने कश्मीरी लोगों के आत्मनिर्णय और अधिकार हासिल करने के लिए संघर्ष को समर्थन जारी रखने की बात कही थी। मीटिंग पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के साथ इस्लामाबाद में थी, तो किसी ने इसे तवज्जो नहीं दिया क्योंकि वो पाकिस्तान की भाषा बोल रहे थे। भारत ने उस समय भी ओआईसी को खूब सुनाया था। सत्तावन देश ओआईसी के सदस्य हैं और इसका मुख्यालय सऊदी अरब में है।
दिलचस्प यह है कि भारत में हिजाब को लेकर अभी कोई अंतिम फैसला नहीं आया है, फिर भी ओआईसी दखल दे रहा है, जबकि दुनिया के कई देशों में हिजाब पर पूरे तरीके से बैन है, लेकिन ओआईसी को चिंता जताने का मौका नहीं मिलता, जिसमें फ्रांस, रूस, चीन, डेनमार्क के अलावा सीरिया और मिस्र जैसे देशों की यूनिवर्सिटी में पूरा चेहरा ढकने पर प्रतिबंध है। ट्यूनीशिया, मोरक्को, अजरबैजान, लेबनान में भी हिजाब को लेकर नियम कड़े हैं। 11 अप्रैल 2011 को फ्रांस ने सार्वजनिक स्थानों पर पूरे चेहरे को ढकने वाले इस्लामी नकाबों पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला यूरोपीय देश बना था। इस प्रतिबंध के तहत कोई भी महिला, फिर वो फ्रांसीसी हो या विदेशी, घर के बाहर पूरा चेहरा ढककर नहीं जा सकती। नियम के उल्लंघन पर जुर्माने का प्रावधान किया गया। उस समय निकोला सार्कोजी फ्रांस के राष्ट्रपति हुआ करते थे। प्रतिबंध लगाने वाले सार्कोजी प्रशासन का मानना था कि पर्दा महिलाओं के साथ अत्याचार के समान है और फ्रांस में इसका स्वागत नहीं किया जाएगा। इसके पाँच साल बाद, यानी साल 2016 में फ्रांस में एक और विवादित कानून लाया गया। इस बार बुर्किनी के नाम से मशहूर महिलाओं के पूरे शरीर को ढकने वाले सिस्टम सूट को बैन कर दिया गया। हालाँकि दोस्तों, बाद में फ्रांस की शीर्ष अदालत ने इस कानून को रद्द कर दिया। फ्रांस में करीब 50 लाख मुस्लिम महिलाएँ रहती हैं, लेकिन महज 2000 महिलाएँ ही बुर्खा पहनती हैं। ऐसा करने के लिए 150 यूरो का जुर्माना तय किया गया। अगर कोई किसी महिला को चेहरा ढकने पर मजबूर करता है तो उस पर तीस हजार यूरो के जुर्माने का प्रावधान है। दोस्तों, आपको बता दें कि बेल्जियम में भी पूरा चेहरा ढकने पर जुलाई 2011 में ही प्रतिबंध लगा दिया गया था। नए कानून में सार्वजनिक स्थलों पर ऐसे किसी भी पहनावे पर रोक थी जो पहनने वाले की पहचान जाहिर न होने दे। नवंबर 2016 में नीदरलैंड के सांसदों ने स्कूल, अस्पतालों जैसे सार्वजनिक स्थलों पर सार्वजनिक परिवहन में सफर करने के दौरान पूरा चेहरा ढकने वाले इस्लामिक नकाबों पर रोक का समर्थन किया। हालाँकि इस प्रतिबंध को कानून बनने के लिए बिल का संसद में पास होना जरूरी था। आखिरकार जून 2018 में नीदरलैंड ने चेहरा ढकने पर प्रतिबंध लगाया। ब्रिटेन। दोस्तों, ब्रिटेन में भी इस्लामिक पोशाक पर कोई रोक नहीं है, लेकिन वहाँ स्कूलों को अपना ड्रेस कोड खुद तय करने की इजाजत है। अगस्त 2016 में हुए एक पोल में सत्तावन प्रतिशत ब्रिटिश की जनता ने यूके में बुर्का प्रतिबंध करने के पक्ष में मत जाहिर किया था। अफ्रीका। साल 2015 में बुर्काधारी महिलाओं ने कई बड़े आत्मघाती धमाकों को अंजाम दिया। इसके बाद चाड, कैमरून के उत्तरी क्षेत्र, निजेर के कुछ क्षेत्रों और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में पूरा चेहरा ढकने पर रोक लगा दी गई। तुर्की। पिचासी साल से ज्यादा लंबे वक्त तक तुर्की आधिकारिक तौर पर एक धर्मनिरपेक्ष देश हुआ करता था। तुर्की के संस्थापक मुस्ताफा कमाल अतातुर्क ने हिजाब को पिछड़ी सोच वाला बताते हुए इसे खारिज कर दिया था।
आधिकारिक भवनों और कुछ सार्वजनिक जगहों पर हिजाब पर रोक लगाई गई। लेकिन इस मुद्दे पर देश की मुस्लिम बहुल आबादी की अलग अलग राय देखने को मिलती है। प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की पत्नियों और बेटियों सहित सभी तुर्क महिलाओं में से दो तिहाई अपने सर को ढकती है। साल 2008 में तुर्की के संविधान में संशोधन करके विश्वविद्यालयों में सख्त नियमों पर थोड़ी छूट दी गई। फिर ढीले बंदे हिजाब को मंजूरी मिल गई। हालाँकि गर्दन और पूरा चेहरा छिपाने वाले नकाबों पर रोक जारी रही। वास्तव में मुस्लिम पहनावा भारत ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए काफ़ी चर्चा का विषय रहता है, जिसमें हिजाब के अलावा और भी कपड़े शामिल हैं। वैसे इस्लामिक क्लोथिंग मार्केट भारत ही नहीं, पूरी दुनिया में राइज कर रहा है। भारत में मुस्लिम 2015 से अब तक करीब दोगुना सिर्फ़ कपड़ा पर खर्च कर देते हैं। आइए आपको बताते हैं पूरी रिपोर्ट। दोस्तों, भारत में करीब करीब दोगुना हो चुका है इस्लामिक क्लोथिंग मार्केट। एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के 180 मिलियन मज़बूत मुस्लिम आबादी ने 2015 में कपड़ों पर अनुमानित 11 बिलियन डॉलर खर्च किए और ये 13 फ़ीसदी की ग्रोथ के साथ बढ़कर 2020 में करीब 20 बिलियन डॉलर पर पहुँच गई। मौजूदा समय में जिसके 23 से 25 बिलियन डॉलर के होने का अनुमान लगाया जा रहा है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में मुसलमानों के बीच मॉडेस्ट क्लोथिंग की ज़रूरत बढ़ती जा रही है। इसका कारण देश में मुस्लिम आबादी के साथ उनका शहरीकरण और मुस्लिम युवाओं में ब्रांड लेकर जागरूक होना है। Trendy, modern, modest fashion clothing products की बढ़ती डिमांड को पूरा करने के लिए देश में ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च हुए हैं। इनमें ईस्ट एसेंस, इस्लामिक अटायर और इस्लामिक शॉप शामिल है। किस देश में है सबसे बड़ा मार्केट? दोस्तों, अगर मुस्लिम गारमेंट्स की बात करें तो ईरान दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है। www.statia.com की रिपोर्ट के अनुसार 2019 में ईरान में इसका मार्केट तिरपन बिलियन डॉलर का है, जबकि टर्की में 28 बिलियन डॉलर का, तो सऊदी में 21 बिलियन डॉलर का मार्केट है, जबकि पाकिस्तान में 20 बिलियन से ज़्यादा का मार्केट है। इंडोनेशिया में इसका मार्केट 16 बिलियन का है। तो दोस्तों, अब आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या ये बातें आपको पहले से पता थी? अगर नहीं तो इनमें से कौन सी बात आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी? तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो में हमने आपको बहुत सी बातें बताने की कोशिश की। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को और इसी तरह की और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। जल्द से जल्द हम फिर आपके सामने होंगे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। धन्यवाद।